तो फ्रेंड्स, ये नोटिस तो हो सकता है आप सभी के पास पहुँच गया होगा अगर आप सिविल कोर्ट का फॉर्म बिहार में आपने आवेदन किया होगा। मैं याद के तौर पे आप लोगों को बता दूँ ताकि जिनको ध्यान नहीं होगा उनको ध्यान आ जाए कि लगभग सतहत्तर सौ के आसपास सीटें निकली थी बिहार सिविल कोर्ट के अंदर, जिसमें आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा क्लर्क के अंदर सबसे ज़्यादा सीटें थी तैंतीस सौ पच्चीस, स्टेनोग्राफर के अंदर पंद्रह सौ बासठ, code reader cum deposition writer के लिए ग्यारह सौ बत्तीस और प्यून यानी कि चपरासी और अर्दली के लिए सोलह सौ तिहत्तर सीटें कुल निकाली गई थी, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग फ्रेंड्स कल या परसों से देख रहा हूँ मैं कि सभी लोग शेयर कर रहे हैं इस नोटिस को, तो आप लोगों को बताना ज़रूरी है एग्ज़ाम डेट के बारे में कि क्या ये सच में ऐसा एग्ज़ाम डेट निकल के आने वाला है। और साथ में ये भी बताएंगे फ्रेंड्स कि अगर अभी भी आपने पढ़ाई शुरू नहीं करी है तो आप कौन सा किताब से स्टडी कर सकते हैं ताकि आप सफल हो पाएँ, ठीक है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये जो नोटिस आप देख पा रहे हैं, तो ऐसी चीज़ें जब भी कोई बड़ी वैकेंसी बिहार में निकलती है या फिर कहीं पे भी किसी भी स्टेट में निकलती है तो कुछ शरारती तत्व होते हैं, कुछ स्टूडेंट्स बस मौज मस्ती करने के लिए ऐसी चीज़ें ये अपने खुद से इन लोगों ने क्रिएट कर देते हैं ताकि लोगों में, बच्चों में थोड़ा सा वो मज़ा आए, आखिर देखते हैं होता क्या है। तो कुछ ऐसा ही किया है किसी ने, अब पता नहीं किसने किया है, लेकिन ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं जिसमें ये बताया गया है कि क्लर्क के लिए आपके स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स कि 11 फरवरी को एग्ज़ाम है, स्टेनोग्राफर के लिए भी 11 ही फरवरी को है, court reader cum deposition writer के लिए 14 फरवरी को है और आपको प्यून अर्दली के लिए 15 फरवरी को यहाँ पे एग्ज़ाम बताया जा रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं एग्ज़ाम हेल्ड ऑन, ठीक है। तो क्या ये वाकई में सच में ऑफिशियल वेबसाइट पे ये अपडेटेड है? तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं कि इसमें ऑफिशियल वेबसाइट भी लिखा हुआ है district e courts gov dot in slash Patna. आप क्लियरली इस पेज को देखेंगे ध्यान से तो आपको ये दो पार्ट में दिख जाएगा, ठीक है। यानी कि आप जो वैकेंसी वाला नोटिफिकेशन है आप यहाँ पे देखिए, उसके नीचे जो भी है वो चीज़ें आप जब देखेंगे तो इसमें दो कलर आपको नज़र आ रहा होगा। साथ में जो नीचे मुहर वाला जो ये है जिसमें आपको commissioner centralise selection and appointment committee का जो मुहर लगा हुआ है, जो सिग्नेचर है यहाँ पे, ये भी कंप्लीट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो मैं क्लियर आपको, जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया है कि कुछ शरारती तत्व, कुछ छात्रों ने ऐसा किया है, और मैं आपको सीधा अब ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाता हूँ जहाँ पे आपको मैं दिखाऊंगा कि सच में कौन सी नोटिफिकेशन अभी फ़िलहाल में जारी की गई है। तो जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे फ्रेंड्स आप, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेटेस्ट नोटिफिकेशंस में रिक्रूटमेंट वाले कॉलम में सबसे ऊपर आपको एक नोटिस L A D C S करके है, जो कि सिविल कोर्ट से जो वैकेंसी निकली है उससे संबंधित नहीं है। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो आप देखेंगे तो जिसमें आपको 21 तारीख को लास्ट अपडेट आया था, जिसमें बताया गया था कि जो भी प्रॉब्लम्स हैं स्टूडेंट को फॉर्म भरते समय आए, जो भी दिक्कतें आई हैं, पेमेंट में दिक्कतें आई हैं, जिनका फॉर्म सबमिट नहीं हुआ, उसके रिगार्डिंग नोटिस था और उसके बाद कोई नोटिस नहीं आया है। और फिलहाल जो मैंने अभी आपको नोटिस दिखाया है उसके उसको कैसे क्रिएट किया गया होगा मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पे सीधे जो नौ नंबर वाला कॉलम है, दस नंबर वाला जो कॉलम है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। दस नंबर वाले पे क्लिक करेंगे, दस नंबर वाले नोटिफिकेशन पे, तो आप देखिए कुछ सेम उसी प्रकार का ऊपर आपको office of the convener centralise selection and appointment committee cum district session जज वाला आपको ये दिख जाएगा। और साथ में फ्रेंड्स आपको नीचे जो यूज़ किया गया है सिग्नेचर, वो आपको देखने को मिलेगा। तो यही दोनों का यूज़ करके और साथ में यहाँ पे आपको बस एग्ज़ाम डेट ऐड कर दिया गया है, बाकी चीज़ों को वैसा ही रखा गया है, ठीक है। तो ये खुद से क्रिएट किया हुआ है, कुछ ऑफिशियल आया होता तो यहाँ पे अपडेट कर दिया होता। तो आप इस देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी फ़िलहाल कुछ नहीं आया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि फरवरी में या फिर मार्च में एग्ज़ाम नहीं हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो आप अपनी तैयारी को पूरी करते रहिए। फिलहाल मैं अब आपको सीधा ले चलता हूँ। ये तो क्लियर हो गया कि अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि फरवरी में आप निश्चिंत हो जाएँ और तैयारी छोड़ दें और पढ़ना ही छोड़ दें। तो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप सबसे अच्छी कौन सी किताबें पढ़ सकते हैं जिससे आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। तो फ्रेंड्स मैं आपको तीन पुस्तकें बताऊंगा जिसको आपको पढ़ने से जो पीटी और मेंस दोनों कंप्लीट हो जाएगा आपका आसानी से। दूसरी किताबें पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप जितने किताबें पढ़ेंगे डिफरेंट पब्लिकेशंस के, आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें दिमाग में हो सकती हैं, आए आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आप कोशिश करें कि फ़िलहाल एक जो भी पुस्तक आप पढ़ रहे हैं उसको कंप्लीट अच्छे से पढ़ें, रिवीजन करें। रिवीजन करना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए। तो जो पहली पुस्तक है सामान्य हिंदी की, क्योंकि यहाँ पे आपको हिंदी का पार्ट, इंग्लिश का पार्ट, मैथ्स का पार्ट और जीके का पार्ट देखने को मिलेगा रिटन एग्जामिनेशन में। तो आप आंख मूंद करके सामान्य हिंदी जो है लूसेंट का वो देख सकते हैं। और अंतिम में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कॉम्बिनेशन चाहिए, सभी सब्जेक्ट का एक गाइड चाहिए तो कौन सी पुस्तक आप प्रेफर कर सकते हैं, वो भी मैं बता दूंगा। लेकिन फ़िलहाल जो मन से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं, पहली पुस्तक फ्रेंड्स आप लूसेंट सामान्य हिंदी अपने नज़दीकी किसी भी दुकान से जाके खरीद के इसका कंप्लीट अध्ययन कर सकते हैं। और वैसे मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा भी दिया है। दूसरी पुस्तक है फ्रेंड्स Lucent English. मैं एक ही पब्लिकेशन के लिए आप लोग को इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप कंफ्यूज ना हो पढ़ते समय, ठीक है। तो आप Lucent English, जैसे कि Lucent Hindi आप अध्ययन करेंगे, वैसे ही आप Lucent English का भी अगर अच्छे से अध्ययन करते हैं तो आपका ग्रामेटिकल जो भी एरर है वो नहीं होगा एग्जामिनेशन में। और सबसे ज़्यादा जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया है कि आप रिवीजन जितना करेंगे उतना आपके लिए फ़ायदेमंद है, जो भी सिलेबस है उसके अनुसार। या फिर आप ऐसा करें कि कंप्लीट पुस्तक पढ़ने की कोशिश करें ताकि आपका कुछ भी मिस ना हो वहाँ पे, ठीक है। तो पहला पुस्तक मैंने आपको बताया Lucent Hindi, दूसरा आपको Lucent English और तीसरी पुस्तक भी मैं बता दूं तो तीसरी पुस्तक फ्रेंड्स आप एस चंद का डॉक्टर R.S Agrawal की ये नवीन अंक गणित प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि ये पुस्तक सबसे ज़्यादा प्रीफर की गई हुई है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, लगभग हूबहू क्वेश्चन आपको इस किताब से मैथमेटिक्स का देखने को मिल जाता है बहुत सारे एग्जामिनेशन के अंदर। तो यहाँ पर भी कुछ इससे ज़्यादा बाहर से ज़्यादा चीज़ें नहीं आने वाली हैं। और पिछले एग्जामिनेशंस की देख ली जाए तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको R.S Agrawal के ही किताब से लगभग लगभग सेम पैटर्न पे क्वेश्चन देखने को मिला था, ठीक है। तो आपका हिंदी का हो गया, इंग्लिश का हो गया, मैथ्स का हो गया और लास्ट में फ्रेंड्स Lucent gk. और फ्रेंड्स आपको लास्ट में मैं Lucent gk सामान्य ज्ञान जो नॉर्मली सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली पुस्तक है, एक चॉकलेट के तौर पे टैबलेट के जैसे स्टूडेंट्स इसका इस्तेमाल करते हैं ऑलमोस्ट। और बिहार की बात करें फ्रेंड्स, अगर आप बाहर के स्टेट के भी हैं तो मैं आपको बता दूं कि बिहार के स्टूडेंट जो भी रिजल्ट लेके आते हैं किसी भी एग्जामिनेशन में, वो सबसे ज़्यादा लूसेंट की ही मदद से लेके आते हैं। तो मैंने आपको बता दिया चार किताबें जो आप आसानी से ख़रीद के मार्केट से अपनी तैयारी कर सकते हैं। Rukmini Bihar Civil Court study package जो आप आसानी से ख़रीद के, जिसमें आपको सारे जो भी पोस्ट निकले हुए हैं, क्लर्क, स्टेनोग्राफर, चपरासी, अर्दली, ये आपको मिल जाएगी। अब बात आती है फ्रेंड्स कि इंग्लिश स्टडी करने वाले जो इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं उनको तो यहाँ पर दिक्कत होगी, तो इसलिए वो लोग जो आपको मैंने किताबें बताई हैं सामान्य हिंदी लूसेंट की और सामान्य आपको इंग्लिश लूसेंट की और आपको R.S Agrawal की हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है मैथमेटिक्स की किताब, तो आप लोग वो प्रीफर कर सकते हैं। और विश्वास करिए कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको उसी से पैटर्न से आएगा। और आप कंबाइंड पढ़ना चाहते हैं कि बुक में आप सब सभी चीज़ें पढ़ना चाहते हैं तो द प्ल-, द प्लेटफॉर्म की ये किताब आप प्रीफर कर सकते हैं। और अगर आप ये किताब खरीद रहे हैं तो साथ में अगर आप चाहते हैं प्रैक्टिस सेट, तो यहाँ पे आपको, अ, ये तीनों किताबें जिसमें आपको 22 प्रैक्टिस सेट अगर आप, अ, क्लर्क की बात करें और, अ, स्टेनोग्राफर की बात करें तो वो देखने को मिल जाएगी। और लास्ट में फ्रेंड्स आपको एक है आपको अर्दली का जो पोस्ट है उसके लिए भी 22 सेट अलग से यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो बेस्ट है आपके लिए ये, अभी से भी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। अब मुश्किल से एक से डेढ़ महीने का टाइम आपके पास बचा है, उसके बाद ज़रूर नोटिफिकेशन सामने आएगा। हो सकता है इसी महीने के अंत तक आपको नोटिफिकेशन एग्जामिनेशन का देखने को मिल जाए। जैसा कि है फ्रेंड्स, फरवरी मार्च में ही एग्जामिनेशन इसका होने वाला है, ज़्यादातर चांसेस हैं। तो आप अपनी पढ़ाई में कोई कमी मत करिए, जो भी रफ्तार है पढ़ाई की उसको दो गुना कर दीजिए ताकि आप ज़रूर सफलता को प्राप्त कर पाएँ। यही बताना था फ्रेंड्स इस वीडियो में। और ये जितनी भी पुस्तकें मैंने बताई हैं सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप आसानी से जाके खरीद सकते हैं। और वैसे फ्रेंड्स आप खुद भी जाके आप मार्केट से ले सकते हैं या फिर आप, अ, अमेजॉन पे जाके खुद से भी खरीद सकते हैं। फ्रेंड्स यही बताना था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक, तब तक के लिए धन्यवाद।